नमस्कार, मैं हूं शशि, संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं। Jharkhand में 21 जून तक स्कूल बंद। Jharkhand में अब सभी स्कूल 22 जून को खुलेंगे। बता दें, भीषण गर्मी को देखते हुए विभाग ने यह फैसला लिया है। हालांकि क्लास 9 और 10 के विद्यार्थी को राहत नहीं मिली है। बता दें, Jharkhand में भीषण गर्मी को देखते हुए एक बार फिर से स्कूलों में छुट्टियां बढ़ा दी गई है। राज्य सरकार की तरफ से इस संबंध में आदेश जारी कर दिया गया है। अब Jharkhand में सभी स्कूल 21 जून तक बंद रहेंगे। बता दें, Jharkhand के सभी सरकारी, गैर सरकारी, सहायता प्राप्त और सभी निजी विद्यालय में भीषण गर्मी को देखते हुए छुट्टियां बढ़ा दी गई। अब Jharkhand में सभी स्कूल 22 जून से खुलेंगे। हालांकि कक्षा 9 और 10 के बच्चे को इससे राहत नहीं दी गई। वहीं कक्षा 9 और 10 के बच्चों की क्लासेस सुबह 7 से लेकर 11 बजे तक संचालित होगी। वहीं केजी से लेकर कक्षा 8 तक के बच्चे के स्कूल अब 22 जून को खुलेंगे। बता दें, Jharkhand सरकार की स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग की तरफ से जारी पत्र में लिखा गया है कि पूर्व में स्कूल खोलने को लेकर जो निर्देश जारी किया गया था उसमें पुनः आंशिक संशोधन किया जा रहा है। Jharkhand में भीषण गर्मी का प्रकोप, छह दिन में दस पुलिसकर्मियों की मौत। Jharkhand में भीषण गर्मी का प्रकोप देखने को मिल रहा है। पूरे प्रदेश में लू को लेकर अलर्ट जारी कर दिया गया है। लोगों को बिना वजह घर से बाहर निकलने से मना किया गया है। इसी बीच अब जो जानकारी निकल कर सामने आ रही है उसके मुताबिक प्रदेश में बीते छः दिनों के अंदर सात जिलों में दस लोगों की हत्या हो गई। बता दें, मिली जानकारी के अनुसार बीते छः दिनों में Jharkhand के सात जिलों में दस पुलिसकर्मियों की मौत हो गई है, जिसमें धनबाद, पलामू, हजारीबाग, गढ़वा, dumka, सरायकेला और बोकारो जिला शामिल है। मृतक पुलिसकर्मियों में Jharkhand पुलिस के सात, सीआरपीएफ के दो और सीआईएसएफ के एक जवान शामिल हैं। बता दें, इन दस पुलिसकर्मियों में से पाँच की मौत लू लगने से हुई है, जबकि बाकी के पाँच जवानों की जान अलग अलग कारणों से बताई जा रही है। एनआईए के केस में फरार छह हार्डकोर नक्सली होंगे मोस्ट वांटेड घोषित। लोहरदगा जिले के पेसरार थाना क्षेत्र के नक्सलियों से भारी मात्रा में हथियार और गोली बरामद होने के केस में एनआईए छह नक्सलियों को मोस्ट वांटेड घोषित कर सकती है। सभी नक्सलियों को 27 जून तक का समय दिया गया ताकि वे न्यायालय के सामने उपस्थित हो सके। इन नक्सलियों के खिलाफ न्यायालय से गिरफ्तारी वारंट जारी हुआ था, लेकिन छापेमारी के दौरान किसी की गिरफ्तारी नहीं हो सकी थी। इनमें से एक नक्सली का नाम छोटू खेरवार है, वह लातेहार जिला के हेरहंज थाना क्षेत्र का रहने वाला है। वहीं दूसरे नक्सली का नाम रंथू है, वह गुमला जिला का रहने वाला है। वहीं तीसरे नक्सली का नाम अघनू गांझू है, वह लातेहार जिला के चंदवा थाना क्षेत्र का रहने वाला है। वहीं चौथे नक्सली का नाम खुदी मुंडा है, वह गुमला के भरनो थाना क्षेत्र का रहने वाला है। वहीं पांचवें नक्सली का नाम राजू भूइया है, वह गढ़वा जिले के डंडई थाना क्षेत्र का रहने वाला, जबकि छठे नक्सली का नाम रविंद्र गांजू है, वह लातेहार जिला के चंदवा थाना क्षेत्र का रहने वाला है।
जामताड़ा जिले के उनचालीस स्कूलों के शिक्षकों पर होगी कार्रवाई। जामताड़ा जिले के शिक्षक यू डैश पोर्टल पर U dash child mandatory field updation का डाटा अपलोड करने में रुचि नहीं ले रहे। इससे शिक्षा विभाग का कार्य समय से पूरा नहीं हो पा रहा। शिक्षा विभाग ने उनचालीस से ज़्यादा स्कूलों के प्रधानाध्यापकों को पत्र भेजकर दो दिनों में डाटा पोर्टल पर अपलोड करने का निर्देश दिया गया था, लेकिन चेतावनी के बाद भी पूरा नहीं किया जा सका। बता दें, जिला शिक्षा अधीक्षक दीपक राम ने ऐसे स्कूलों के प्रधानाध्यापकों को पत्र के माध्यम से कहा है कि ई विद्यावाहिनी पोर्टल पर U dash child mandatory field updation के लिए सभी को निर्देश दिया गया है। इस संबंध में कई बार प्रखंड कार्यालय एवं संकुल साधन सेवियों की ओर से भी सभी को इस कार्य को 9 मई 2023 तक पूरा करने का निर्देश दिया गया था, परंतु अभी तक पूर्ण नहीं किए गए हैं। यह अत्यंत ही खेदजनक है। देवघर में कंवरियों के लिए बन रहे पाँच पंडाल। श्रावणी मेले में जसीडीह जंक्शन समेत देवघर व बैद्यनाथ धाम स्टेशनों पर कंवरिया रेल यात्रियों को बेहतर सुविधा देने की तैयारी जोर शोर से चल रही है। रेलवे की ओर से जसीडीह स्टेशन पर यात्रियों की सुविधा के लिए न्यू सर्कुलेटिंग एरिया में एक बड़ा पंडाल समेत कुल पाँच पंडाल बनाए जा रहे हैं। शनिवार को आसनसोल डिवीजन के वरीय पदाधिकारी व जसीडीह स्टेशन के पदाधिकारियों ने बैठक की। इस दौरान मेले के सफल संचालन के लिए कार्य योजना बनाई गई। इसके बाद पदाधिकारियों ने जसीडीह स्टेशन का निरीक्षण किया और यात्री सुविधा का जायजा लिया। जेईई एडवांस की परीक्षा में Jharkhand टॉपर बना आयुष। तकनीकी कॉलेजों में प्रवेश दिलाने वाली परीक्षा जेईई एडवांस का परिणाम रविवार को घोषित हो गया है। Jharkhand में जेईई एडवांस की परीक्षा में आयुष सिंह ने प्रदेश में टॉप किया है। आयुष को चौरानवे रैंक मिली है। बता दें, लोहरदगा के आयुष कुमार सिंह को जेईई एडवांस की परीक्षा में Jharkhand टॉपर बनने का गौरव हासिल हुआ। आयुष कुमार सिंह ने ऑल इंडिया चौरानवेवा हासिल किया है। लोहरदगा शहरी क्षेत्र के संजय गांधी पथ के रहने वाला आयुष कुमार सिंह ने कठोर परिश्रम और लक्ष्य निर्धारण के बदौलत यह मुकाम हासिल किया। कुछ समय पहले ही जेईई मेंस में आयुष सिंह ने बेहतर ढंग से सफलता प्राप्त की थी। मोटापा और हाई कोलेस्ट्रॉल में Jharkhand सबसे कम जोखिम वाला राज्य। बदलती जीवन शैली से मोटापा, उच्च रक्त कोलेस्ट्रॉल आदि बीमारियों का खतरा बढ़ने के बावजूद Jharkhand के लिए राहत की खबर है। बता दें, सामान्य मोटापा, पेट का मोटापा, उच्च रक्त कोलेस्ट्रॉल आदि में Jharkhand पूरे देश में सबसे कम जोखिम वाला राज्य है। Jharkhand के सबसे कम लोग इसकी चपेट में हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय तथा आईसीएमआर द्वारा मद्रास डायबिटीज रिसर्च फाउंडेशन द्वारा किए गए अध्ययन के निष्कर्ष में ये बातें सामने आई है। इस निष्कर्ष के अनुसार हाई एलडीएल कोलेस्ट्रॉल में भी Jharkhand सबसे कम जोखिम वाला राज्य है।
राज्य में चुनौती बनी प्राथमिक शिक्षकों की प्रोन्नति। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के समक्ष प्राथमिक शिक्षकों की प्रोन्नति बड़ी समस्या बनी हुई है। प्रोन्नति से संबंधित कई मामले कोर्ट में भी लंबित हैं। बता दें, पिछले छह वर्षों में विभाग ने शिक्षकों को विभिन्न ग्रेड पे में प्रोन्नति देने के लिए कई आदेश जारी किए, लेकिन सभी ग्रेड में शिक्षकों को प्रोन्नति नहीं मिल सकी। विभाग की वर्तमान पहल की बात करें तो सचिव के रवि कुमार द्वारा इसी साल 8 फरवरी को आदेश जारी कर सभी जिलों में प्रोन्नति कार्य को निष्पादित कराने के लिए राज्य स्तर से उप निदेशक स्तर के चार पदाधिकारियों को नोडल पदाधिकारी के रूप में नामांकित किया गया। प्रत्येक नोडल पदाधिकारी को छह जिलों की जिम्मेदारी सौंपी गई। बोकारो के ललपनिया घाटी में बजरंग बली के मंदिर में तोड़फोड़। Jharkhand के बोकारो जिले में ललपनिया गोमिया मुख्य सड़क पर ललपनिया घाटी स्थित बजरंग बली मंदिर में अज्ञात लोगों के तोड़फोड़ कर प्रतिमा चोरी कर ली है। घटना के बाद स्थानीय लोगों में काफी रोष व्याप्त है। स्थिति को भांपते हुए गोमिया थाना व ललपनिया थाना की पुलिस मौके पर पहुंचा, जांच पड़ताल में जुट गई। इस दौरान सैकड़ों की संख्या में पहुंचे लोगों ने दोषियों पर कार्रवाई की मांग की है। पुलिस ने मौके पर स्वान दस्ता बुलाकर घटनास्थल की बारीकी से जांच पड़ताल की, लेकिन उन्हें कोई खास सफलता नहीं मिली है। बता दें, घटना के संबंध में पूजा करने पहुंचे दिलीप शाह, वार्ड सदस्य प्रकाश यादव सहित अन्य प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया है कि शनिवार को वह सुबह पूजा करने मंदिर पहुंचे तो देखा भगवान की प्रतिमा गायब थी, साथ ही प्रतिमा स्थल में तोड़फोड़ भी की गई थी। विधवा के साथ युवक ने किया दुष्कर्म, जान से मारने की दी धमकी। Jharkhand के लोहरदगा जिले में एक विधवा से दुष्कर्म करने का मामला सामने आया है। पूरा मामला पेशरार थाना क्षेत्र का है, जहां इन घिनौनी वारदात को अंजाम दिया गया। इस घटना को लेकर पीड़िता ने पेशरार थाना में शुक्रवार को प्राथमिकी दर्ज कराई। इस पर त्वरित कार्रवाई करते हुए पेशरार थाना पुलिस ने शनिवार को आरोपित सुनीफ अंसारी को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। पुलिस ने इस घटना को लेकर पेशरार थाना में प्राथमिकी दर्ज की है। बताया जाता है कि लोहरदगा जिले के बड़डू थाना क्षेत्र के बेटहट गांव निवासी अलाउद्दीन अंसारी के पुत्र सुनीफ अंसारी ने पेशरार थाना क्षेत्र की रहने वाली एक विधवा महिला के साथ दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया था। Jharkhand में पचास हजार से अधिक हैंडपंप बेकार। Jharkhand में पड़ रही भीषण गर्मी ने लोगों के सामने पानी की समस्या भी खड़ी कर दी है। विभागीय आंकड़ों के मुताबिक राज्य में पचास हजार से ज़्यादा चापाकल सूख चुके हैं। इसका कारण है भूगर्भ जल स्तर का काफ़ी नीचे चला जाना। लोग पेयजल संकट का सामना करने को मजबूर हो चुके हैं। बता दें, पूरे Jharkhand में लू और भयंकर गर्मी से लोग परेशान हैं। प्रचंड गर्मी से आने वाले कुछ दिनों में राहत मिलने की भी उम्मीद नहीं है। बता दें, Ranchi के कुछ इलाकों में तो हीट वेव का रेड अलर्ट भी है। हलक सुखा देने वाली गर्मी के बीच पानी की समस्या भी उत्पन्न हो गई। लोगों को पीने के पानी के लिए काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। कई गांव और मोहल्ले में लगाए गए चापाकल सूख चुके हैं।
Jharkhand में हीट वेव का रेड अलर्ट जारी। Jharkhand के लोग भीषण गर्मी की चपेट में हैं। गर्मी के तलख तेवर ने जनजीवन को अस्त व्यस्त कर रखा है और मौसम विभाग ने राज्य के कुछ जिलों में हीट वेव को लेकर रेड अलर्ट जारी किया है। कई में ऑरेंज अलर्ट भी है। ऐसे में ज़्यादा सावधान होने की ज़रूरत है, क्योंकि गर्मी इतनी प्रचंड हो रही है कि लोगों की जानें भी जा रही है। बता दें, मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक 19 और 20 जून को गर्मी थोड़ी कम होगी, लेकिन फिर लू से खास राहत नहीं मिलेगी। इन दो दिनों में राज्य के कई हिस्सों में लू चलेगी, जिससे लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी है। ऑरेंज अलर्ट में आने वाले जिलों में गढ़वा, पलामू, चतरा, कोडरमा, गिरिडीह, सिमडेगा, सरायकेला, खरसावां, पूर्वी सिंहभूम और पश्चिमी सिंहभूम जिला शामिल हैं। वहीं हजारीबाग में भी येलो अलर्ट जारी है, जबकि बाकी जिलों में कोई अलर्ट नहीं है। हालांकि 20 जून के बाद लू से राहत मिलने की उम्मीद है। बता दें, मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक 20 और 21 जून को गढ़वा, चतरा और पलामू में ही हीट वेव को लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी है। बाकी जिलों के लिए कोई चेतावनी नहीं है। धन्यवाद।